साथियों, जब देश असुरक्षित रहेगा, आतंगबादियों के निशाने पर रहेगा, तो विकास कैसे होगा? आपने देखा सिलंका में, गाड़ी था, बंगला था, सब था, सब चर्च में गए थे, लेकिन लौट करके वापिस नहीं आये, आतंगबाद ने सब तबाह कर दिया। दमाका हुआ था, एक दर्जन से अधिक मासुम रेल यात्रियों को अपनी जान से हाथ दोना पड़ा था, भाई और भेनों, दो हजार चौदा में, दो हजार चौदा से पहले, आये दिन, पाकिस्तान से आये आतंगई, पाकिस्तान से ट्रेनिंग लेकर के आये आतंगई, देश को डराते रहते थे, लेकिन, बीते पांच वर्ष में, बेश को दहलाने वाले, ये लोग, नक्सल प्रभाविर छेत्रों, और, जम्मू कश्मिर के छोटे से हिस्से ताग, सिमट गए हैं, और कारण, एक दम साफ है, भाईयों बेनों, आप मुझे बताईए, दो हजार चाउदा के पहले, दमाके होते थे, निर्दोष लोग मरते थे, दो हजार चाउदा के बाद, ये सब बंद क्यों हुआ, क्या कारण है, क्या कारण है, ये बंद कैसे हुआ, किस ने किया, किस ने किया, आपका जवाब गलत है, मोधी ने नहीं किया, ये तो आपके एक भोट ने किया है, आपके भोट की ताकत है कि देश आतंगबाद के सामने आज लड़ाई लड़ रहा मजमुत सरकार बनी है भाईयों बहनों आज हमारे सपूत पाकिस्तान में घुश करके आतंगबाद को मारते हैं एक घुश करके मारना ठीक नहीं है घुश करके मारना चाहेगे नहीं मारना चाहिए आतंगबाद जहां से आता है वहीं हमला बोलना चाहिए नि बोलना चाहिए बोलना चाहिए इतना ही नहीं देश के भीतर छुपे गद्दारों को मत और पंत से उपर उड़कार सजा दी जा रही है यही निती हमारी है जिसके बल पर हमने आतंगबाद और नक्सलबाद को खत्म करने का संकल्प लिया है तब ही देश इस चोकिदार पर बरोसा करता है